तो सबसे पहले आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कौन से ट्यूब में हम कौन सा सैंपल कलेक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास पाँच कलर का ट्यूब है, तो एक एक करके बताने वाला हूँ किस ट्यूब में आपको कौन सा सैंपल कलेक्ट करना है और कौन से टेस्ट के लिए यूज होने वाला है। तो जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस ट्यूब से, जो ये स्टॉप कलर का अगर यानी कि इस कलर का अगर आपको ट्यूब दिखता है तो इसको हम बोलते हैं Sodium Fluoride Tube. और इसमें Sodium Fluoride नामक एंटीकोआगुलेंट मिक्स रहता है। और ये जो ट्यूब होता है दो एम एल ब्लड कलेक्ट करने के लिए होता है, यानी कि यहाँ पे जो मार्क लगा है आपको यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो मार्क लगा होता है ये दो एम एल ब्लड इसमें कलेक्ट करते हैं। और ये टेस्ट करते हैं हम शुगर के लिए, चाहे शुगर फास्टिंग हो या पीपी हो या शुगर रैंडम हो, तो उस टेस्ट के लिए इसको हम यूज करते हैं। और जब सैंपल लेते हैं उसके बाद से थ्री टू फोर टाइम ऐसे जेंटली हमको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद से इसको हम स्टोर कर देते हैं। तो ये टॉप कलर का जो भी ट्यूब आप जब भी आपको दिखेगा हमेशा याद रखना ये आप शुगर के लिए यूज करते हैं। फिर नेक्स्ट देखते हैं ये कलर का ट्यूब। जब भी अगर आपको इस कलर का टॉप यानी ढक्कन वाला ट्यूब अगर दिखेगा तो ये होता है EDTA tube, यानी कि इसमें EDTA नामक एंटीकोआगुलेंट मिक्स रहता है। और इसके लिए इसमें जो सैंपल हम कलेक्ट करते हैं उसके लिए हम सीबीसी टेस्ट करते हैं, ब्लड ग्रुप करते हैं, H B one C test करते हैं, जी सिक्स पी डी करते हैं और ई एस आर का टेस्ट करते हैं। इसके अलावा और भी जैसे एच बी इलेक्ट्रोफोरेसिस का टेस्ट करते हैं, C D four count test करते हैं। तो इस ट्यूब के अंदर जो भी सैंपल कलेक्ट होता है उसके लिए सारे टेस्ट हम परफॉर्म करते हैं। और इसमें आप देखोगे तो EDTA नामक एंटीकोआगुलेंट इसमें मौजूद रहता है, ठीक है। और ये थ्री एम एल के लिए होता है, यानी कि इस सैंपल में हम तीन एम एल तक इस ट्यूब में हमको ब्लड कलेक्ट करना होता है, उतना एंटीकोआगुलेंट इसमें मिक्स रहता है। और कितना रहता है वो four point five M G K two E करके जो रहता है इसका वेरिएंस वो मौजूद रहता है। और यहाँ तक हमको सैंपल कलेक्ट करने की आवश्यकता पड़ती है। तो हमेशा याद रखना जब भी ट्यूब से ले हुए और सैंपल कलेक्ट करना है तो उसमें लिखा रहता है आपको कितना एम एल कलेक्ट करना है, तो इसमें दिया हुआ है तीन एम एल तक ब्लड सैंपल कलेक्ट करना होता है। अब उसके बाद से आप देखोगे ये आपके पास आता है हरे ये येलो टॉप। पहले आप देखते थे आपके पास रेड कलर का ढक्कन वाला सैंपल ट्यूब आता था, लेकिन अभी येलो कलर का आता है क्योंकि इसके अंदर जेल मौजूद रहता है। और ये जेल का काम क्या होता है, सैंपल को हिमोलाइज होने से ये बचाता है। तो इसमें हम सैंपल लेते हैं तो इसके लिए बायोकेमिस्ट्री के लिए और हार्मोन्स के लिए जितने भी टेस्ट होते हैं सारा सारा इस ट्यूब में सैंपल लेने के बाद से हम प्रोसेस करते हैं। और ये जो होता है ट्यूब हमारा five M L sample collection के लिए एनफ होता है, ये जो देख सकते हैं इसके अंदर। और इसमें क्लोट एक्टिवेटर मौजूद रहता है, जो देख सकते हैं ये ट्यूब के दीवारों पे आपको दिखेगा, इसमें हल्का हल्का धब्बे कलर का मौजूद रहता है, वाइटिश वाइटिश ये इसमें रहता है, देख सकते हैं ये आराम से इसमें क्लोट एक्टिवेटर रहता है जो कि सैंपल को क्लोट करने में मदद करता है और हिमोलाइज होने से बचाता है। तो ये जेल ट्यूब लेने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहता है कि इसमें सैंपल आप कलेक्ट करके सेंट्रीफ्यूज करोगे तो सैंपल आपका ज़्यादा देर तक स्टेबिलिटी उसका बढ़िया रहता है। तो ये हमारा प्लेन का ट्यूब रहता है, प्लेन भी बोल सकते हो उसको। फिर हम ये जो ट्यूब लेते हैं इसमें होता है सोडियम साइट्रेट। अब सोडियम साइट्रेट में क्या क्या सैंपल टेस्ट करते हैं, P T A P T T, D dimer कर सकते हैं, और फाइब्रिनोजन के लिए जो टेस्ट होता है वह, यह सारा टेस्ट हम इससे प्रोसेस करते हैं।
देखो हॉस्पिटल की
कभी-कभी क्या होता है कि अगर कोई पेशेंट ऐसा होता है जिसका प्लेटलेट क्लम्प्स होते हैं या ज़्यादा क्लोट हो जाते हैं या माइक्रो क्लोट होता है उसमें, तो हम सोडियम साइट्रेट का सैंपल यूज करते हैं सीबीसी परफॉर्म करने के लिए, वो भी सिर्फ प्लेटलेट कंफर्म करने के लिए, पूरी सीबीसी के लिए नहीं।
जो है ना
प्लेटलेट हम कंफर्म कर सकते हैं कोagulation प्रोफाइल के अलावा इस सैंपल, इस ट्यूब में हम सैंपल लेते हैं तो। और इसमें जो सैंपल हमको लेना होता है वो इस पर मेंशन किया होता है 2.7 एम एल तक, हमेशा याद रखना 2.7 एम एल तक इसमें मेंशन होता है कि इस ट्यूब में आप सैंपल लोगे तो 2.7 एम एल तक आपको सैंपल लेने की आवश्यकता पड़ती है। और लेने के बाद से three to four time mix करना होता है। और जब भी इसमें सैंपल कलेक्ट करते हो तो दो से ढाई घंटे के अंदर हमको सैंपल का टेस्ट परफॉर्म करना होता है। उसके बाद से आप नेक्स्ट लोगे, ये देख सकते हो ग्रीन कलर का ट्यूब, यानी कि इसमें अंदर मौजूद रहता है हिपेरिन, और हिपेरिन हम टेस्ट करने के लिए यूज करते हैं लिथियम टेस्ट के लिए इस ट्यूब का यूज किया जाता है। उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे टेस्ट होते हैं जो हम करते हैं, लेकिन मोस्टली आप हिपेरिन का यूज करते हो। लिथियम अगर किसी व्यक्ति का टेस्ट करना होता है तो लिथियम के लिए इस ट्यूब का हम इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको इसके अलावा और कोई भी टेस्ट अगर करते हो तो आप नीचे ज़रूर कमेंट करके बताना कि लिथियम के अलावा और भी हम टेस्ट परफॉर्म करते हैं। लेकिन कभी-कभी हम हीमोग्राम के लिए भी यूज कर लेते हैं प्लेटलेट को कंफर्म करने के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा वीडियो, अ, मतलब कौन से ट्यूब से कौन सा सैंपल हम परफॉर्म करते हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना।